बरेली में भार्दे किसान यूनियन के कारेकरताओं ने जिला द्यक्ष गजेंद्र सिंग्यादव के नेतरत में जिला धिकारी को ग्यापन दिया और इंफको प्रोजेक्ट आवला इकाई प्रवंधन के विरुद विगत ग्यारा महीनों से किसान यूनियन टिकेत का चल रहा है उस पर कारिवाही ना किये जाने पर रोश प्रकट करते हुए यथा शिग्र कारिवाही करने की मांगी है गजिन्र सिंग्यादव ने बताए कि जिन किसानों की भूमी अधी ग्रहित की गई है इसको प्रभंधन दुवारा यह वायदा किया गया था कि उनके परिवारों में से एक व्यक्ति को रोजगार दिया जाएगा उन किसानों की जमेन भी चली गई और रोजगार भी नहीं दिया गया किसान भुखमरी के कगार पर है ना अनाज पैदा नहीं कर सकता है ना रोजगार मिला और जो भी ओरडर आते हैं वहां का इस्थानी प्रशाशन उसको ठंडे बस्ते में डाल देता है किसानने वहां दरना दे रखा यहां का जिला प्रशाशन जोंकि फिर भी सायोग कर रहा है वहां का जो लोकल प्रशाशन है उसका बिल्कुल सायोग नहीं कर रहा है जो आदेश यहां जाते हैं वहां पेंडिंग हो जाते हैं उसका रिमाइंडर देने आया थे जो समय सीमा प्रचाशन के जमीन जायता है तो उसमें यह श्रत थी एक वो ता कमेंडमेंट इसका लिखित कमेंटमन की सानों इसका जेमिन नौकी दी जाएगी उसमें से कुछ लोगों को नौकी दी गई अधिकतर लोगों को ऐसी छोड़ दिया गया वो श्रम जो करते थे अपने खेत में उस्रम भी खतम हो गया उनकी खेती भी चलिए गई यहां तक कि ऐसे ऐसे गाटे हैं जो जो कि इन्होंने घेर रखें ना तो अधिग्रहित थे ना अधिग्रहन की सीमा में आते थे अभी घेर हुए हैं उसकी जाँ चल रही है जाँ कब तक हो बाएगी इस मुद्यों के लिए जल्दी जाँच हो उन पर एक्शन हो यहां तक कि जो सरकारी जमीना पीड़ुटी की उसे पीड़ुटी ने नोटिस दिय नयते जल्दी इसका निस्तान करा जाँ अनिता किसान और बड़े आंदोलन के लिए मजबूर हो जाएगा